तो साथ में वह यह फार्म भी चलाता है इसमें आपको बताया जो उनके साथ चाथ नगर अध्यक्स के साथ साथ ये अपना वी चलाता है बाकी कुछ खाद का दुकान भी है आज से 22 साल पहले कैसे थे और आज कैसे है वो सब बताएंगे ये जो घर है उनका है ये देखे इसम इनके पास जो काम करने वाले लोग है तो यह सब जो है इसी फार्म से हुआ है तो उन्होंने बताया कि आज से बाइस साल पहले वो क्या थे और अब क्या है तो वही जो आज हम उनके मुझवानी सुनेंगे कि मुझवानी सुनेंगे वो क्या बताता है क्या होता है कैसे हुआ इतना तक कैसे पहुचा जो फार्म का ओनर ऑनर का बड़ा भाई जो सबसे पहले इस मतलब बकरी फार्म मतलब बकरी पालता था बोर को नहीं पालके जो यहां का देशी नसल पाल रहे थे बाद में बोर में क समझे इंजोई कीजिए क्योंकि यह एक बहुत ही मोटिवेशन साथ में आपका लाइफ चेंजिंग वाला वीडियो हो सकता है अगर इसमें कोई आप काम करना चाहोगे क्योंकि जहां पर चाह है वही पर रा है एक बात बोला जाता है तो अगर आप चाहोगे पका हंडेट पर ठीक है